आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन की Gallery की कोई भी इमेज या फिर Photo Se Pdf कैसे बना सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले वो फ़ोटोज़ आपके फ़ोन की Gallery में होनी चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी Gallery में ये दो पेजेस की फ़ोटो हैं। तो यहाँ पर हम इन दो Photo Ka Pdf बनाने वाले हैं। तो आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। सबसे पहले ओपन करने के बाद आपको ऊपर की तरफ टच करना है और यहाँ पर आप सर्च कर लीजिए पीडीएफ मेकर। तो यहाँ पर आप ये सर्च करेंगे तो आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। तो इस पर आपको टच करना है। ऑरेंज पाम यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप ये वाला इंस्टॉल कर लीजिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये एप्लीकेशन इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको इसे ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक परमिशंस का ऑप्शन आएगा, तो आपको अलाउ पर टच करना है, यानी कि परमिशंस को आप अलाउ कर दीजिए। एक ऑप्शन आएगा कंटिन्यू, कंटिन्यू पर आपको टच करना है। अब आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। एक ऑप्शन आपको मिलेगा फ़ोटो टू पीडीएफ, तो फ़ोटो टू पीडीएफ वाले ऑप्शन पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद एक ऑप्शन है सेलेक्ट इमेजेस, तो आपको सेलेक्ट इमेजेस पर टच करना है। यहाँ पर टच करने के बाद आपके फ़ोन की Gallery की रिसेंट फ़ोटोज़ आने लग जाएंगी। तो यहाँ पर आप जो भी फ़ोटो को पहले रखना चाहते हैं अपनी पीडीएफ फाइल में, उसे पहले सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पर आपको नंबर भी शो हो जाएगा, यानी कि इस हिसाब से आपकी पीडीएफ फाइल बन जाएगी। यहाँ पर हम दूसरे नंबर पर चाहते हैं ये वाली फ़ोटो को रखना। इसी तरह से आप सेलेक्ट कर लीजिए जो भी फ़ोटोज़ का आप पीडीएफ क्रिएट करना चाहते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे अप्लाई का ऑप्शन मिल जाएगा। अप्लाई पर आप टच करेंगे तो आपके सामने शो होगा फ़ोटोज़ एडेड। अब आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडिट फ़ोटोज़, यहाँ पर आप टच कर दीजिए। टच करने के बाद अगर आप अपनी फ़ोटोज़ को क्रॉप करना चाहते हैं तो यहाँ से इस तरह से क्रॉप कर लीजिए। अगर आपका फ़ोटो तिरछा हो गया है तो रोटेट कर सकते हैं आप रोटेट पर टच करके। उसके बाद आपको एक सेव का ऑप्शन मिलेगा, तो सेव पर आप टच कर दीजिए। नेक्स्ट पेज के लिए आपको इस एरो पर टच करना है। अब आपका दूसरा पेज आ जाएगा, इसे भी आप क्रॉप कर सकते हैं, इसी तरह से रोटेट कर सकते हैं अगर आपका फ़ोटो तिरछा हो जाता है तो। और दोबारा से आपको सेव करना है, यानी कि आपको हर पेज अलग-अलग सेव कर लेना है। उसके बाद आपको कंप्लीट होने के बाद एक राइट साइड राइट का ऑप्शन मिलेगा, तो राइट पर आप टच कर दीजिए।
यहाँ पर आपको शो होगा इमेजेस क्रॉप्ड, यानी कि आपकी फ़ोटोज़ एडिट हो चुकी हैं। एक ऑप्शन है कंप्रेस का, कंप्रेस पर आपको टच करना है। यहाँ पर टच करिए एंटर हेयर पर। उसके बाद आपको 40 यहाँ पर डाल दीजिए 40 और मेक it default पर आप टच कर दीजिए, इसे टिक कर दीजिए, उसके बाद ओके कर दीजिए। अब यहाँ पर एक ऑप्शन है मेक Pdf का, तो मेक Pdf पर आपको टच करना है। यहाँ पर आप Pdf का नाम चेंज कर सकते हैं, तो इसे कट कर सकते हैं पहले आप, और Pdf का नाम यहाँ पर डाल दीजिए जो भी आप रखना चाहते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पर हमने डाल दिया है Pdf टू। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा ओके का। ओके पर जैसे ही आप टच करेंगे आपका Pdf क्रिएट हो जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा ओपन Pdf, यहाँ पर आपको टच करना है। टच करने के बाद आपका Pdf ओपन हो जाएगा। राइट साइड आपको तीन लाइन यानी कि तीन डॉट शो हो जाएंगे। तीन डॉट पर आप टच कर दीजिए। डाउनलोड का एक ऑप्शन आएगा, डाउनलोड पर आपको टच करना है और आपका Pdf यहाँ पर कुछ सेकंड्स में डाउनलोड हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं डाउनलोडेड कंप्लीटेड, यानी कि हमारा Pdf डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर आपको बैक आना है। यहाँ से आप शेयर कर सकते हैं अपना Pdf अगर आप व्हाट्सएप पर करना चाहते हैं तो। ये Pdf हमारी इंटरनल स्टोरेज यानी कि फ़ोन की मेमोरी में सेव हो चुका है। अब हम चेक कर लेते हैं फाइल मैनेजर में जाके। इसी तरह से आपको जाना है फाइल मैनेजर में, डॉक्यूमेंट्स में जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा Pdf टू यहाँ पर आ चुका है। इसे आप ओपन कर सकते हैं। अब यहाँ से आप इसे शेयर कर सकते हैं या फिर सेंड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप अपनी Gallery की इमेज से कोई भी Pdf बना सकते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।